बहुत सारे लोगों का सवाल था कि चावल कब खाएं चावल देखिए चावल थंडा है चावल की इतासीर थंडी है इसकी तुलना चांद से करते हैं जैसा चांदरमा थंडा है वैसे चावल थंडे हैं इसलिए जो बच्चों को रात को बिस्तर पे जो पिशाब कर देते हैं या जो बजर्गों को ज़्यादा पिशाब आते हैं ऐसे लोग जिनको नजला जुकाम और कफ है उनको रात को चावल नहीं खाना चाहिए बाकी जिनको वजन बढ़ रहा है उनको भी रात को चावल नहीं खाना चाहिए बाकी जो स्वस्थ लोग रह गए हैं इनको छोड़ करके वो रात को चावल खा सकते हैं लेकिन उनको भी रात को चावल खाते वक्त ना तो उसके साथ कभी दही लेना है भूल करके भी क्योंकि दही तो रात को लेनी ही नहीं होती और अगर रात को चावल स्वस्थ वेक्ति खा ही रहा है तो उसको भी चावल के अंदर थोड़ी काली मिर्च साबुत थोड़े लवंग जिसको लॉंग बोल देते हैं वो थोड़े बहुत तेज पत्तर ये सब डाल करके ही चावल बनाना है तो ये रात को चावल खाने का नियम बेशका सबजियों वाले चावल खाएं या दाल के साथ खाएं मैं नहीं कहता है लेकिन रात को अगर कोई खाना चाहे भी तो इस तरह से चावल बनाएगा और सुबा के समय चावल खाना बहुत अच्छा है क्योंकि चावल थंडी प्रकरती का है तो सुबा सूरे की रोशनी में हमारे अंदर ये चावल पच जाता है अच्छे से वात होता है रात को यानि वात यानि वायू और दोपहर के समय में क्या रहता है दोपहर के समय में पित तो पित गरम है तो जब गरम गरमी शरीर में है या जिनको एसीडिटी आदी रहती है तो उनके लिए चावल अच्छे है थंडी प्रकरती के होने के कारा लेकिन इस चीज़ का ध्यान रहे कि जो वजन कम कर रहे हैं उनको रोज चावल नहीं खाना जिनको ज़्यादा यूरीन आते हैं उनको रोज चावल नहीं खाना बाकिस्वास्ति वेक्तिवी हफते में दो-चार बार चावल खाये बहुत होते हैं और बड़े अनाजे खाने वाले लोग चावल और गेहूं पे तूट पड़ते हैं जो की गलत है गेहूं और चावल आलस लाते हैं जादा इसलिए बाकि अनाजों को मिक्स करके बेसन हो गया या और मल्टी ग्रेन आटे आते हैं आजकल आप बजार में मल्टी ग्रेन आटे के ओपर अगर आप कहेंगे तो मैं वीडियो इस पर भी बनाऊंगा आप मुझे बताना कमेंट में तो ये मल्टी ग्रेन आटों को आप मिक्स करके बनाएं रोटियां उसका प्रयोग करें तो ये चावल के विशे में मुझे लगा कि लोग परेशान हो रहे हैं तो मैंने इस वीडियो को बना दिया आप सब के लिए धन्यवाएं